Learning Markets With Manish में आज हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का कल का डिस्कशन करेंगे। सेंसेक्स की कल एक्सपायरी है, उसका डिस्कशन भी कर लेंगे। एंड ये जो मार्केट में चल रहा है कि रोज ही कुछ ना कुछ गिर रहा है, आज तो मार्केट काफ़ी ग्रीन होके भी वहाँ से भयंकर बुरी तरीके से गिरा, तो क्या सब उसका मेन रीज़न हो सकता है। फिर बीच में मार्केट रिकवर करके थोड़ा पॉजिटिव आने की भी कोशिश किया, फिर वापस लास्ट में टुवर्ड्स द एंड ज़्यादा गिर गया। तो ये सब क्या चल रहा है? And contrary to global market, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में ऐसा कोई सेलिंग प्रेशर आया नहीं था। जब जैसे अगर इसराइल वाला जो न्यूज़ था तो उस समय न्यूज़ आया, इंडियन मार्केट तो कोलैप्स किया, लेकिन उस समय ग्लोबल मार्केट वैसा कुछ नहीं गिरे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, डिस्कस करेंगे। प्लस आज एक बहुत वियर्ड चीज़ हुई आ, मतलब ऑप्शन प्रीमियम्स में, तो वो भी हम डिस्कस कर लेंगे थॉरोली, क्योंकि बहुत बड़ा स्लिपेज लगा है। तो उस क्यों लगा, कैसे लगा, ये समझाने की कोशिश करूँगा, सो that क्या हो कि लोग थोड़ा समझ के रखें कि भाई इस तरह का भी केस हो सकता है। जैसे आप लोग कहते हैं ना कि ऑप्शन सेलर्स के लिए लाइफ इजी है एंड उनको पैसा हमेशा बनता है, तो बात यही हो गई कि बायर्स का डेली नौ दिन पैसा आता है, एक दिन आता है, सेलर्स का नौ दिन आता है, एक दिन चला जाता है। जिस दिन जाता है अगर टॉलरेबल रिस्क लिमिट में जाए कोई दिक्कत नहीं है, बट आज जो हुआ उसमें आपके टॉलरेबल रिस्क लिमिट के बियॉन्ड चला गया था मार्केट। तो और उसके बाद जब स्क्वायर ऑफ होना चालू हुए तो वो किसी भी प्राइस पे स्क्वायर ऑफ हो रहे थे। तो मैं आपको एक्चुअली समझा देता हूँ हुआ क्या। जैसे मेनली जो निफ्टी की एक्सपायरी रहती है तो मेरा मेन फोकस निफ्टी पे रहता है। जो भी पुराने व्यूअर्स है वो जानते हैं कि मैं कोड निफ्टी वाला ही पर्सन हूँ। तो मेरे क्या है, निफ्टी के ना मल्टी लेग स्ट्रैडल्स चल रहे होते हैं, दो स्ट्राइक प्राइस पे, तीन स्ट्राइक प्राइस पे चल रहे होते हैं। आज मेरी हैवी क्वांटिटी थी twenty two two fifty straddle and three hundred straddle पे। जब ये लास्ट में टुवर्ड्स द एंड वाला जो दो बजे के आसपास जो फ्लैश क्रैश आया, वो मैंने ग्रुप में अपडेट किया था कि ट्वेंटी टू टू एटी फाइव के नीचे अगर जाएगा तो ये तो मतलब शॉर्ट साइड का आपको ट्रेड मिल सकता है। गिरता एडजस्ट हम करते, ठीक है करते एडजस्ट, बट जैसा वो गिरा एक कैंडल में प्रॉब्लम क्या हुआ है कि जो ऑप्शन आपके बेचा हुआ था बाईस रुपये, तेईस रुपये, तीस रुपये पे, एवरेज सेलिंग प्राइस सब समवेयर अराउंड उसका ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन था, वो शूट किया है within a blink of eye आपके टू फिफ्टी पे। एंड जैसे मान, अब मैं बताता हूँ ये हो क्या रहा है एक्चुअली, मैं समझा देता हूँ आपको सिस्टम्स हो क्या रहा है। देखिए, पहले हम लोग जो स्ट्रैडल्स राइड करते थे, टाइम बेस्ड स्ट्रैडल्स राइड करते थे, एंड कोई एक साइड, दोनों साइड स्टॉप लॉस लगा देते थे कि चलो twenty percent stop loss, thirty percent stop loss लगा देते थे। एक साइड का हिट करता था, दूसरे साइड हमको आराम से डीके मिल जाता था, पूरे दिन निकल जाते थे उसमें आराम से।
अभी क्या हो गया है कि बीच में क्या हुआ कि दोनों साइड के स्टॉप लॉस लग, लगने लगे, तो वो स्ट्रैडल्स काम करना बंद कर दिए। तो लोगों ने क्या किया, स्ट्राइक प्राइसेस पे स्टॉप लॉस ना लगा के पोर्टफोलियोज पे स्टॉप लॉस लगाना चालू कर दिया। यानी कि मान लीजिए मैंने स्ट्रैडल बेचा है तो स्ट्राइक प्राइस पे मैं स्टॉप लॉस नहीं लगाऊंगा, कॉम्बाइंड में मैं एक पर्टिकुलर स्टॉप लॉस लगा दूंगा कि कॉम्बाइंड में मेरा लॉस दो हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मान लीजिए एक पेयर मैंने लगाया और कॉम्बाइंड में मेरा दो हज़ार से ज़्यादा लॉस नहीं होना चाहिए, तो लोग ऐसा स्ट्रेटजीज बनाने लग गए जिससे क्या हो कॉम्बाइंड प्रीमियम पे कैलकुलेट हो। अब ये कॉम्बाइंड प्रीमियम पे बहुत दिन से चल रहा था आराम से, लास्ट सात आठ महीने से तो कॉम्बाइंड प्रीमियम पे पैसे बन रहे थे। मैं बैक टेस्टेड डेटा अगर शेयर कर, प्रॉब्लम तो यही है ना, सब तो सभी मना करके रखा है, लेकिन मान लीजिए अगर आप करते हैं तो आपको समझ में आएगा कि हाँ आप कुछ मत करिएगा, आप खुद से बैक टेस्टिंग कर लीजिएगा। निफ्टी के स्ट्रैडल्स तीन स्ट्राइक प्राइस ओटीएम हेज के लिए बाई कर लीजिए एंड नाइन क्या नाम है इसका, nine thirty five to thirty seven के बीच में कभी भी एंट्री डाल दीजिए एंड एग्जिट डाल दीजिए टू फोर्टी फाइव पे, फॉर लास्ट सिक्स मंथ्स आपको रिजल्ट दिख जाएगा, ठीक है। और वो भी क्या है, पोर्टफोलियो लेवल पे स्टॉप लॉस आप अपना फिक्स कर लीजिएगा, जो भी पोर्टफोलियो लेवल पे लगाना है आप देखिएगा रिजल्ट आपको अच्छा दिखेगा। अब हुआ क्या, ये जो अचानक से स्पाइक मारा तो इसमें क्या हुआ, पुट का प्रीमियम बढ़ गया। अब बाईस तेईस रुपए का जो आपका बेचा हुआ चाहिए वो ढाई सौ सीधा चला गया। उसके कारण क्या होता है कि स्टॉप लॉसेस ट्रिगर होते हैं। अच्छा, स्टॉप लॉस का मतलब क्या होता है, उसको जो प्राइस मिलेगा उस पर वो मारेगा। अब एक स्टॉप लॉस होता था कि जो आप सिस्टम में स्टॉप लॉस लगा दिए तो वो सिस्टम में लगा हुआ है, प्राइस हिट किया, आपका एग्जिट हो गया। बट ये जो पोर्टफोलियो वाले स्टॉप लॉस हैं ये बाद में ट्रिगर होते हैं, मतलब ये पहले से सिस्टम में नहीं जाते हैं स्टॉप लॉस। ये स्टॉप लॉस होते हैं कि जब मेरा पोर्टफोलियो में लॉस दिखेगा तो मेरा स्ट्राइक प्राइस ट्रिगर होगा एंड मेरा एग्जिट ट्रिगर होगा। अब ये तो बाईस तेईस पच्चीस छब्बीस का बेचा हुआ चीज अगर आपका इमीडिएटली चला जाता है ढाई सौ, सिस्टम जब तक कैलकुलेट करेगा कि स्टॉप लॉस ट्रिगर करना है तब तक तो वो ढाई सौ पहुंच गया। एंड उसके बाद जब वो एग्जिट मारना चालू किया तो वो हिट करते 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 साढ़े तीन सौ तक पे एग्जिट हुआ है। मतलब जो हाईएस्ट एग्जिट पॉसिबल था उस पर भी एग्जिट हुआ है। पहली बार ऐसा नहीं डील किया है मैंने, बट डिफरेंस क्या हो जाता है ना कि हर बार क्या होता था कि जैसे मान लीजिए गिरा, ठीक है चलो गिर गया, एटलीस्ट कॉल का प्रीमियम तो टूटेगा। इस बार हुआ क्या, कॉल के प्रीमियम टूटे नहीं, कॉल के प्रीमियम भी जब बाई होने लगे तो वो ऊपर के प्राइस से बाई होने लग गए। अच्छा, कोई भी स्ट्रेटजी के एग्जिट में, जैसे अगर आपकी सेलिंग स्ट्रेटजी है तो पहले आप सेल लेग को एग्जिट करते हो, मतलब पहले सेल लेग एग्जिट करोगे, फिर जो आपने हेज बाई किया उसको आप एग्जिट करोगे। तो वो तो आपका शूट करते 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 आपका चला गया थ्री फिफ्टी तक एग्जिट। ढाई सौ से थ्री फिफ्टी के बीच में ऑलमोस्ट हर प्राइस पे एग्जिट हुआ है।
चलो ठीक है, मान लेते हैं चलो हो गया। हेज के लिए जो बाई था उसका प्रीमियम भी तो सेवन एट एक्स हुआ, कुछ प्रीमियम उसके भी बढ़े थे। मतलब ये जो आपका ढाई सौ पॉइंट का लॉस दिख रहा है, ये एक्चुअली ढाई सौ पॉइंट का लॉस नहीं है, ये सौ पॉइंट तो मेकअप हो जाता है हेज बाइंग से। बट इंसान पहले बाई लेग एग्जिट करता है, मतलब सॉरी सेल लेग एग्जिट करता है बाई करके, उसके बाद आता है बाई लेग पे, तो कुछ गैप रखना पड़ता है। तो जनरली सब लोग जितने एल्गो प्लेयर्स हैं सब कुछ सेकंड का टाइम लैग छोड़ देते हैं, दो सेकंड, पाँच सेकंड, दस सेकंड का ऐसा टाइम लैग छोड़ देते हैं कि पहले सेल लेग सारा एग्जिट हो जाए, ऐसा ना हो कि भाई बाई लेग एग्जिट हो गया, मार्जिन रिक्वायरमेंट शूट कर गया, फिर हमको मार्जिन शॉर्टफॉल का कल पेनल्टी आ जाए। तो उसके कारण क्या करते हैं लोग दस बारह सेकंड बाद एग्जिट करते हैं बाई लेग को। जब तक वो दस बारह सेकंड बाद बाई लेग एग्जिट हुआ, वो जो सौ पॉइंट प्रीमियम बढ़ा भी था वो घट के पचास पॉइंट आ गया। मतलब एक तरफ तो सौ पॉइंट गया तो गया स्लिपेज में, और इधर पचास पॉइंट गया, डेढ़ सौ पॉइंट तो स्लिपेज में चला गया। आपने कैलकुलेट मैक्सिमम लॉस का करके रखा था कि हाँ चलो ठीक है मैक्सिमम भी होगा तो सौ पॉइंट जाएगा, यहाँ तो ढाई सौ पॉइंट तो मूवमेंट कर गया और डेढ़ सौ पॉइंट का स्लिपेज ले गया। करोगे क्या? ओवरऑल देखोगे तो नेट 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 दो सौ बीस दो सौ तीस पॉइंट चले गए बैठे बैठे। मतलब हेज में कुछ आया, दूसरे हेज में भी कुछ आया, सब जगह जोड़ जाके दो सौ बीस दो सौ तीस पॉइंट मजाक मजाक में चले गए। अठारह हज़ार क्वान्टिटी अगर है किसी के पास तो बैठे बैठे उसका चालीस पैंतालीस चला गया। तो ये तो होके रखा है, इसको क्या करेंगे? चलिए ठीक है, लॉस तो रिकवर किया जाएगा विद टाइम। आज देख लेते हैं क्या क्या डिस्कशन था हमारा ग्रुप में, और उसके बाद देख लेंगे इन्फी के रिजल्ट्स कैसे रहे, फिर आएंगे अपने कल के डिस्कशन के लिए। ये मैंने इन्फॉर्मेशन के लिए आपको समझाया, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हुआ होगा जो लोग ऑप्शन सेलिंग वगैरह नहीं करते हैं उनके लिए, बट नॉर्मल लोगों को समझ में आया होगा, जो लोग ऑप्शन सेलिंग वगैरह करते हैं उनको समझ में आया होगा कि हुआ क्या। एंड अब आते हैं कि क्या रहेगा अपना डिस्कशन, क्या था अपना डिस्कशन उस पर। उसके पहले मैं एक ब्रोकर का बता देता हूँ आपको, वो सुन लीजिए, दो मिनट तीन मिनट का है, उसके बाद हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। trading की बात आती है ना तो सब लोग यही कहते हैं कि बस trading स्टार्ट ही कर दो, जैसे करने का मन है वैसे ही स्टार्ट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, बस सोच लिया है आपने कि trading शुरू करना है तो शुरू कर सकते हो, राइट। बट मैं कहता हूँ हमेशा कि एक थोड़ा बेसिक रिसर्च कर लिया करिए, एक अच्छा प्लेटफॉर्म चूज़ कर लिया करिए। और मैं एक अच्छा प्लेटफॉर्म को बताने की कोशिश करूंगा जो कि BlinkX है, जो आपकी trading जर्नी को थोड़ा सा आसान बना देगा। क्यों बता देगा ये आपको आसान? क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि देखिए क्या है ना कि यहाँ पे आपको बहुत सारे पर्सनलाइजेशंस का ऑप्शंस ये प्रोवाइड करता है आपको, तो वो एक आपका एडवांटेज है कि बहुत सारे आपको पर्सनलाइजेशंस मिल जाएंगे। प्लस इसमें आपको इन्वेस्टमेंट डैशबोर्ड मिलेगा, आपके फाइनेंशियल गोल्स का प्लानिंग आप कर सकते हो, स्ट्रेटजी के हिसाब से अपना सब कुछ सेट कर सकते हो। और क्या है कि काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लैरिटी मिल जाती हैं यहाँ पे एक ही जगह पे, राइट। तो इससे आपको काफ़ी कुछ कंट्रोल करने को मिल जाता है, आपका investing हो या trading हो, आप दोनों चीज़ वहाँ से कंट्रोल कर सकते हो एंड इन्फॉर्म डिसीजन ले सकते हो। और मैं एक ही चीज़ बताऊंगा कि कि BlinkX पे आप इन्वेस्टमेंट तो सिमलेसली मैनेज कर ही सकते हो, अगर आपको trading भी करनी है तो इनका क्या है, डेडिकेटेड पोर्टफोलियो ट्रैकर होता है आपका एफएनओ का, इक्विटी का, करेंसी का, सब कुछ आप वहाँ पे थ्रॉली चेक कर सकते हो। और ये क्या है कि आपको अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस भी यहाँ पे बहुत सिंपल है। तो आप क्या कर सकते हैं कि अपना लिंक जो मेरा डिस्क्रिप्शन में रहेगा उससे आप अकाउंट ओपनिंग एक बार यहाँ पे चेक चेक कर सकते हैं। और क्या होता है कि काफ़ी ईजी है, यहाँ पे एक स्वाइप में ही आपका बाई एंड सेल हो सकता है। और वॉच लिस्ट में आप अपने हिसाब से मोबाइल को आप जैसे यूज़ करना चाहते हैं, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, आप उसको स्वैप कर सकते हैं। तो काफ़ी सारा इसका एडवांटेज रहेगा। और स्टॉक्स का हीट मैप आपको ये प्रोवाइड करेगा कि भाई आगे चल के कैसा लग रहा है, राइट। मतलब हम जब देखते हैं कि भाई मार्केट गिर रहा है तो किन स्टॉक्स के कारण गिर रहा है, तो उस सबसे क्या है हम जजमेंट ले सकते हैं, अच्छा ये बड़े स्टॉक्स हैं, इनमें इनके कारण गिर रहा है तो फिर दिक्कत होगी, राइट। तो क्या होता है कि इसमें आपको, अच्छा एक चीज़ और एडवांटेज इसका सबसे बड़ा कि इसमें आपको कॉस्ट का टेंशन नहीं लेना पड़ेगा। आप seven ninety nine rupees per month, sorry seven ninety nine rupees for six month pay करते हैं, तो उससे क्या होता है आपका brokerage जीरो हो जाता है। आप एफ एन ओ ट्रेड्स अगर आप करते हैं तो आपका डिलीवरी ट्रेड करते हैं, इंट्राडे ट्रेड करते हैं, तो एफ एन ओ आपका brokerage एक्चुअली जीरो हो जाता है। तो six nine seven ninety nine rupees आप पे कर रहे हैं फॉर सिक्स मंथ, एंड उसके बाद आपका क्या चार्जेस सारा फ्री हो जाता है, तो ये आपका एडवांटेज है, राइट। एंड उसके बाद क्या है कि आप इसमें इक्विटी, एफ एन ओ trading सब कुछ कर सकते हैं, technical tools, candle sticks, heat map, सब कुछ आपको एक ही जगह पे मिल जाता है। और क्या है कि एक डेडिकेटेड रिसर्च सेक्शन में मिलता है जो आपको स्टॉक बाइंग एडवाइस भी देता है, जहाँ पे आप शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म उसके हिसाब से अपना प्लानिंग कर सकते हैं। और कुछ एफ एन ओ के रिकमेंडेशन भी मिल जाते हैं। तो उससे क्या हो गया कि आ, आप चेक भी कर सकते हैं कि आपका डेडिकेटेड एफ एन ओ का आ, जो वहाँ पे आपको स्ट्रैटेजी सजेस्ट की गई वो कैसे काम कर रही है। तो आप ये सब देख लीजिए। और मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि आपको BlinkX लाइव चैट सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है और आपको व्हाट्सएप पर वो सेवेंटी प्री डिफाइंड रिपोर्ट्स भी भेजता है, जिससे आपका trading थोड़ा सा और ईजी हो जाएगा। तो मैं एक ही चीज़ कहूँगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा BlinkX का, एंड उसमें क्या है कि आपको trading थोड़ा सा काफ़ी मतलब ईजी सिंप्लीफाई करने की कोशिश की जाएगी। एंड जो लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा उससे क्या है आप अपना BlinkX में अकाउंट ओपन करिए एंड उसके बाद अपनी trading जर्नी को स्टार्ट करिए। आपने सुन लिया होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। आप कुछ लोग बोलेंगे सर लॉस रिकवरी आप इसी से चालू कर दोगे, भाई जितना वहाँ हुआ है ना इतना वहाँ से रिकवर नहीं हो सकता, उसको वहीं से करना पड़ेगा। हाँ थोड़ा बहुत रिकवर हो जाता है तो चलो ठीक है, कम से कम चाय नाश्ता का खर्चा तो निकलेगा। चलिए देख लेते हैं कि आज का क्या डिस्कशन था। इन्फी के रिजल्ट्स पब्लिश हो जाएंगे तो उनका भी डिस्कशन कर लेंगे, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ओपनिंग वगैरह का क्या डिस्कस करें करेंगे, लाइव मार्केट का देखते हैं। चलिए मेरा भी मतलब ना मूड एकदम ख़राब है, ठीक है।
नाइन ट्वेंटी फोर पे मैंने डाला twenty two two fifty forty seven seven hundred stop loss for people in long position, downside move is possible only below twenty EMA on five minute time frame. हुआ क्या है यहाँ पे, टाइमिंग बस ध्यान रखिएगा, हर चीज़ की टाइमिंग जरूरी होती है। नाइन ट्वेंटी फोर पे ये अपडेट था, नाइन ट्वेंटी फोर पे ये वाली कैंडल बनी, उसके बाद वहीं से गिरना चालू। सही टाइम पे मैंने कोशिश किया अपडेट कर देने का, ठीक है, कुछ लोगों ने फ़ायदा उठाया ही होगा, तभी तो ग्रुप में लोग रहते हैं। काफ़ी लोगों को नेगेटिव लगता है, काफ़ी लोगों को लगता है कि सर ये तो पैसा कमाने का धंधा है, तो भाई सबको नहीं पैसा मिलता है। किसके प्रीमियम ग्रुप में आपने इतने लोगों को देखा है? और ये मैं कोई कॉल भी नहीं देता हूँ, सी बी भी नहीं देता हूँ। लोगों को फ़ायदा होता है तभी लोग रहते हैं, बाकी नेगेटिव बोलने वाले लोग बोलते रहे भाई, कोई उपाय नहीं है उनका, जीवन में तुम लोग कुछ नहीं कर सकते, खाली नेगेटिव बोल सकते हो, ठीक है। तो चलिए ये ये था। अब उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे जो गिरा सो गिरा। अब, अब हुआ क्या उसके बाद, मैंने टेन ट्वेंटी टू पे डाला कि शॉर्ट साइड में मोमेंटम नहीं आ रहा है, जो लोग शॉर्ट साइड में हैं स्टॉप लॉस है twenty two one eighty and forty seven seven forty seven five fifty. Nifty में भी वही हुआ, जब मैंने टेन थर्टी के आसपास अपडेट किया, एक तो दो तीन यहाँ पे डोजी बने, फिफ्टी एम ए बार बार रुक रहा था, तो फिर मैंने अपडेट किया, और उसके बाद वो वहाँ से आप देख लीजिए बाउंस किया ही है। निफ्टी बैंक का भी सेम ही चीज़ था, पर हर चीज़ की टाइमिंग ज़रूरी होती है। टेन थर्टी यहाँ पे भी उस समय लो की तरफ लगाया, उसके बाद वहाँ से फिर शूट किया। अब मेन आता है कहानी ये इलेवन फिफ्टीन पे लॉन्ग करो या शॉर्ट, सही टाइम पे एग्जिट जरूरी है। जैसे अभी लॉन्ग्स का एग्जिट लग रहा है इलेवन फिफ्टीन, और ये लेवल दिए कि इसके ऊपर ही कोई फ्रेश लॉन्ग बनेगा। इलेवन फिफ्टीन उसके ऊपर मार्केट शायद नहीं गया है। निफ्टी इलेवन फिफ्टीन इसके ऊपर मार्केट दस बारह पॉइंट गया है, तो कोई दुखी हो सकता है कि सर यहाँ तो दस पॉइंट ऊपर गया है ना, रोज हो जाओ दुखी भाई, अभी क्या ही कर सकते हैं। मैंने एक बजे अपडेट किया, एक forty six six twenty and twenty two two eighty five इसके नीचे शॉर्ट साइड का चांस मिल सकता है, क्लियर था, मतलब स्टॉप लॉस वगैरह नहीं, इसके नीचे शॉर्ट साइड का चांस मिल सकता है। एक बज के दो मिनट पे मैंने लिखा, एक बजे के दो मिनट पे मैंने लिखा तो था। अब ये मेरे को ये नहीं पता था कि ये एक बज के पच्चीस मिनट पे इस तरह का कैंडल बना देगा, जो पूरा मतलब कि आप समझ लीजिए कितने महीनों का मेहनत बर्बाद कर देगा। पर ठीक है, मेंटल फ्रेम नहीं है अभी, मतलब क्या ही बोलूँ, ठीक है। यहाँ भी वही हुआ, सिक्स ट्वेंटी जब तोड़ा तो उसके बाद ये भी धाम ऐसे गिरा एंड टुवर्ड्स एंड तो फोर्टी सेवन थाउजेंड तक जाके आया है। क्या कर सकते हैं, इसी तरह से था, कोशिश किया हमने गाइड करने का। उसके बाद फिर मैंने क्या हुआ, ये ये वो अपडेट अपडेट किया थोड़ा सा, और ये फ्लैश क्रैश का मैंने रीज़न डाला कि ईरान का उस समय एक्चुअली इसराइल का न्यूज़ आया कि हम लोग ईरान पे ऐसा अटैक करेंगे कि उनको हमेशा याद रह जाएगा, तो वही वाला हिसाब है। वो न्यूज़ आया, उसके बाद वो फ्लैश क्रैश हुआ। बट ये फ्लैश क्रैश सिर्फ हमारे इंडियन मार्केट में हुआ, किसी और मार्केट में नहीं हुआ। तो ये कभी कभी डाउट होता है कि क्या वो जस्टिफाइड था ये गिरना। एक और न्यूज़ आ रही है कि जैसे ये अपना इलेक्शंस है ना कल से, तो इलेक्शंस के पहले एक बार ना उसको टेस्ट करवाया जाता है, सारे पार्टीज को बुला के इलेक्शन कमीशन टेस्ट करवा देता है कि भाई अभी देख लो जो रिजल्ट आ रहा है उससे तुम सेटिस्फाइड हो, पहले ही बता दो। तो वो रिजल्ट जब आया तो वो केरला में एक टेस्ट हुआ जिसमें रिजल्ट थोड़ा सा गड़बड़ आया, मतलब कैलकुलेशन में सही नहीं आया, तो उसको लेके इशू चल रहा है। वो एक आया, फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी आज वो पिटीशन रख के रखा है कि ईवीएम पे वोटिंग होगी नहीं होगी, ये सब। तो बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं एक संग। मार्केट कहाँ हम लोग इलेक्शन रैली की सोच रहे थे, यहाँ तो उल्टा रैली चल रहा है, मतलब रैली को इन्वर्टेड रैली करना पड़ जाएगा। चलिए कोई बात नहीं, आते हैं कि क्या रहेगा अपना डिस्कशन कल के लिए। पहले एक बार इन्फी का रिजल्ट देख लेते हैं। अभी तक इन्फी के रिजल्ट्स आए नहीं हैं, आएंगे तो देख लेंगे उनका, मैं ग्रुप में अपडेट कर दूंगा। और ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है। देखिए हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल्स हैं, प्लीज़ कोई फेक चैनल मत ज्वाइन करिएगा। मेरे ग्रुप का एक नॉमिनल ज्वाइनिंग फ़ीस है, और लोगों की तरह नहीं है कि लाख रुपए, दस हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, वैसा कुछ नहीं है। नॉमिनल ज्वाइनिंग फ़ीस है, जिसको ज्वाइन करना कर सकता है, बट कोई फेक चैनल मत ज्वाइन करिए। हमारे नाम से हज़ारों फेक चैनल चलते हैं, सब में कुछ ना कुछ स्कैम चलते रहते हैं। Be careful about it. आते हैं कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा। फाइनली ट्वेंटी टू थाउजेंड मार्केट ने क्लोजिंग दे दी। हर एक्सपायरी आते आते अब मार्केट पच्चीस बाईस हज़ार पे पहुंच ही जा रहा है। कल मैंने इलेक्शन अपडेट वाली जो वीडियो भी डाली थी उसमें भी मैंने ये सब समझाया था कि ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है। तो जो लोगों ने मेरा सुन के ट्वेंटी टू थाउजेंड के स्ट्रैडल्स राइट करके रखे हैं वो उस फॉलो अप वीडियो को देख लीजिएगा, आपको थोड़ा वहाँ पे गाइडेंस मिल जाएगा कि क्या चीज़ मैंने वहाँ पे बताया है। चलिए आते हैं कि कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा, क्या डिस्कशन करके फ़ायदा। अगर इस तरह का कैंडल बनेगा तो डिस्कशन में कोई फ़ायदा है, बट फिर भी करते हैं।
आज इस कैंडल के कारण काफ़ी लोगों का ना जीवन भर का लॉस रिकवर हो गया, क्योंकि 20 से आप 30 देखोगे तो एग्जिट करोगे, बट 20 से 250 ही सीधा देखोगे तब तो आप खुशी ना होगे, क्योंकि क्या होता है धीरे धीरे प्राइस बढ़ता है ना तो आदमी नहीं बुक कर पाता है, मतलब आदमी जल्दी बुक कर लेता है। प्राइस सीधा 200 से 250 हो गया तो आप बुक क्या ही करोगे, राइट। तो ये चीज़ है। चलिए कोई बात नहीं, कल के लिए डिस्कशन करते हैं। आ, जा रहा हूँ सोने, आज आराम से सोऊंगा। देखिए मुझे ना 22,070 यही लेवल दिख रहा है। जब तक 22,070 के ऊपर नहीं जाता है ना, बुलिश साइड का कन्विक्शन लाना थोड़ा मुश्किल है। 22,070 के ऊपर टिकेगा तो फिर हम बुलिश व्यू सोचेंगे, जो कि इसको 150 एंड 220 तक ड्रैग करेगा। बट उसके लिए 22,070 के ऊपर मार्केट को टिकना जरूरी है। अगर नहीं टिकता है तो नहीं मिलेगा वो। डाउन साइड में क्या लेवल ध्यान रखने हैं, 21,970 का लेवल। 21,970 के नीचे मार्केट टिकता है तो 21,800 फर्स्ट लेवल, 700 सेकंड लेवल आपको मार्केट मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है। ये दोनों लेवल्स के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिए। एक बार डेली टाइम फ्रेम दिखा देता हूँ। डेली टाइम फ्रेम पे 50 EMA के नीचे आके इसने क्लोजिंग दिया है। कल भी अगर इसके नीचे ये क्लोज देता है तो ये 100 EMA तक मूव करेगा, जो कि 21,600 दिखा रहा है। इसका ऑप्शन डेटा देखिए नेक्स्ट, मतलब अप्रैल एंड एक्सपायरी का 22,000 call writing in the money घुस घुस के हो रही है। पुट राइटिंग भी है 22,000 पे बड़ी वाली। अगर 21,970 के नीचे टिकता है तो ये पुट राइटर्स भागेंगे, शार्प डाउन मूव ट्रिगर करके आपको देंगे, ध्यान रखिए। निफ्टी बैंक काफ़ी टूटा ना लास्ट में, 47,200 मार्क करके रखिएगा ऊपर में एंड 47,000 नीचे, दोनों में से कोई एक साइड टूटने दीजिए। 47,000 टूटता है तो 46,600 तक आपका फर्स्ट लेवल मूवमेंट पॉसिबल है। 47,200 के ऊपर मार्केट निकलता है तो फिर क्या है, बुलिश व्यू अपना ट्रेल, ट्रेल करते जाइएगा 47,400 एंड 47,600 तक का। इसमें भी आप एक बार डेली टाइम फ्रेम देख लीजिए।
इसका भी डेली टाइम फ्रेम पे यही हुआ है कि ये फिफ्टी एम ए पे आ गया है और इसके नीचे ही क्लोज किया है। अब इसका जो मैंने सिक्स हंड्रेड टेन का लेवल दिया वो आपका एक्चुअली हंड्रेड ई एम ए बन रहा है डेली टाइम फ्रेम पे, और वो भी तोड़ेगा तो फिर ये फोर्टी फाइव फाइव फिफ्टी वाला लेवल ओपन हो जाएगा, तो उसके हिसाब से हमको ध्यान रखना है। ऑप्शन का देख लीजिए बैंक निफ्टी का भी, इसमें भी यही दिखेगा कॉल राइटिंग अच्छी खासी है, पुट राइटिंग फोर्टी सेवन थाउजेंड पे है, अगर फोर्टी सेवन थाउजेंड टूटता है तो ये पुट राइटर हो सकता है, भागने की कोशिश करेंगे। अब आते हैं सेंसेक्स पे। सेंसेक्स जब तक आ रहा है तब तक इन्फी का एक बार चेक कर लेते हैं, भाई आ गया है वो रिजल्ट तो एनालिसिस कर लेंगे, नहीं आया हो तो ठीक है कोई बात नहीं, मत आए रिजल्ट, मैं ग्रुप में ही अपडेट करूँगा अब भाई, ग्रुप में ही अपडेट करना ज़्यादा बेटर। सेंसेक्स आज सेंसेक्स वाला भूत निफ्टी को चढ़ गया था, इसमें ऊपर मार्क करके रखिएगा मेरे हिसाब से सेवेंटी टू सेवन फिफ्टी का लेवल, सेवेंटी टू सेवन फिफ्टी के ऊपर निकालेगा तो ही आपको फिर क्या seventy three thousand, seventy three thousand three hundred इस तरफ मार्केट मूव करता हुआ दिखेगा। नीचे में मार्क करके रखना है हमको सेवेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल, सेवेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड के नीचे अगर ये टिकता है तो सेवेंटी टू थाउजेंड तक का डोर ओपन है, उसके नीचे गया तो फिर बड़ा टारगेट ओपन हो जाएगा, उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिएगा। आज सभी इंडेक्स गिरे हैं, बेचारा मिड कैप भी गया टुवर्ड्स एंड तो, और इसमें भी उसी तरह का ब्रूटल फॉल आया जैसे बाकी सब में आया। इसमें लेवल्स क्या मार्क करके रखने हैं, अपसाइड में ten thousand seven seventy five और नीचे में ten thousand seven twenty five, ten thousand seven seventy five या सेवन ट्वेंटी फाइव इस रेंज के बाहर तोड़ेगा तो अच्छा मूव देगा, जिस साइड तोड़ेगा स्टॉप लॉस सेल कर लीजिएगा। आते हैं मेजर स्टॉक चार्ट्स पे, जिनके कारण इंडेक्स में बड़े मूवमेंट मिलते हैं। H D F C bank fifteen hundred, अगर इसके ऊपर निकाला तो ही अपसाइड का कुछ सोचना है, जब तक इसके नीचे नेगेटिव बायस ही रखिए। आईसीआईसीआई बैंक थाउजेंड सिक्सटी, इसके ऊपर निकलेगा तो अच्छा मूव देगा, जब तक इसके नीचे है तब तक कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक्सिस बैंक काफ़ी टूटा, थाउजेंड ट्वेंटी के नीचे अगर जाता है तो ये थाउजेंड के नीचे भी जाएगा। कोटक सेवनटीन एट्टी का लेवल ध्यान रखिएगा, सेवनटीन एट्टी जब तक नहीं तोड़ता है आ, तब तक कोई दिक्कत की बात नहीं। एसबीआई कम कम वीक हुआ है कंपेरेटिवली, सेवन फोर्टी फाइव के नीचे रहेगा तो नेगेटिव बायस ही रखना है इसमें। इन्फी क्या रिजल्ट आता है उससे बहुत कुछ डिपेंड करेगा। हाउएवर फोर्टीन टेन नीचे में एंड फोर्टीन फोर्टी ऊपर में, ये रेंज टूटेगा तो ही कोई अच्छा ट्रेड बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। जब तक वो रेंज नहीं टूटे तब तक कुछ करना नहीं है आपको, शांति से बैठे रहना है। रिलायंस नीचे में ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी, जब तक ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी नहीं तोड़ता तब तक कोई दिक्कत की बात नहीं है। एच यू एल फिर वीक हुआ है आज, ट्वेंटी टू हंड्रेड तोड़ेगा तो फ्रेश शॉर्ट साइड का मोमेंटम मिल सकता है।
सिल्वर आज थोड़ा सा स्टेबल है, बट ये 85 250 के ऊपर निकलेगा तो एक मूव अपसाइड का दे सकता है, एंड डाउन साइड में 85 का थाउजेंड का लेवल तोड़ेगा तभी कोई शॉर्ट साइड का कुछ बनेगा। क्रूड ऊपर से स्लाइड किया है 6850 के ऊपर, वापस से बाउंस पॉसिबल है। गोल्ड सब कुछ खत्म हो जाएगा, बचेगा सिर्फ गोल्ड ही। रोज रोज थोड़ा सा भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है, वापस 73,000 के ऊपर निकलेगा तो एक अच्छा खासा स्विंग देगा और बड़ा स्विंग देगा। 72 750 के नीचे कोई शॉर्ट साइड का प्लानिंग करिएगा। नेचुरल गैस 148 ऊपर में, 146 नीचे में, एक रेंज तोड़ने दिए, जिस साइड तोड़ेगा अच्छा मूव आपको दे सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।